आज की वीडियो बहुत ही खाश होने वाली उन लोगों के लिए जो लोग दूसरों की वीडियो डाउनलोड करके अपने यूटूब चैनल में अपलोड करते उनके लिए तो अगर आप लोग एक यूटूब क्रियेटर हो तो कभी न कभी जरूर किसी दूसरे का चैनल से निर्मला सिंह मैं फर्ष्ट ब्लोग में आप लोगों के न्यूट वीडियो में बेल कम है तो दोड़ तो आज की वीडियो बहुत ही इंपोर्टेंट होने वाली है इस वीडियो को स्टार्टिंग से लेके इन तक देखना और बीच में इसकी मत कीजिएगा नहीं तो आप उस समझ में नहीं आएगा और आप लोगों का चैनल में कॉपी राइट क्लेम आ जाएगा और यूज कांटेंट आ जाएगा जिससे आप लोगों का चैनल मोनेटाइजेशन होने से बैक कर देगा क्यूंकि आप लोगों का वीडियो में है जो और दूसरों की वीडियो से ड रिउज कांटेंट नाय और हम अपना चैनल मोनेटाइजेशन के लिए अपलाई करें तो आराम से हमारा चैनल मोनेटाइज हो जाए कोई दिक्कत परशाइन नहों कहीं ऐसा नहों कि आप लोग दो-तीन सल अपने चैनल में काम करते रहो महिनत करते रहो और जब आप लोग आपके चैनल को रियूज कांटेंट देखर के बैक कर दे तो दोस्तों आज मैं यही सब बताऊंगे कि दूसरों की डाउनलोड की हुई वीडियो में कैसे इडिटिंग करें कि आपके वीडियो में ना कोई कॉपीराइट क्लेम आए और नहीं कोई रियूज कांटेंट आए आ आपका वीडियो और आमशे मोनेटाइज हो जाए तो चलिए दोस्तों लेट ना करते हुए अब हम चलते हैं टापक की ओर तो दोस्तों अगर आप लोग यह यूटूब क्रियेटर हो और दूसरों की वीडियो को डाउनलोड करके अपने वीडियो में डालते हो तो सबसे प प्लाइ करोगे तो उसमें रियूज कांटेंट देगा जरूर तो कॉपी राइट क्लेम और मोनेटाइजेशन से बचने के लिए तो दोस्तों जब भी आप लोग यहनी की दूसरे की वीडियो डाउनलोड करो तो उसमें अच्छी खासी तगड़ी इडिटिंग करो वाइस और करनें बस से काम नहीं चलेगा उसमें अच्छी खासी डेटिटिंग करना पड़ेगा आप जैसे उसकी रेस है तो रेस कुछ कम जाधा करना पड़ेगा इसना तो Baptist कुछ कम जाधा करना पड़ेगा अब वह अपना लोगो लगा रखता है तो लोगो भी आपको चेंज क करना पड़ेगा जो उसमें लोगों होता है अब आगे पीछे वो क्या लिखा है क्या नहीं लिखा है तो आप जो उसके आगे लिख रखा है तो उसका आगे वाला जो लिखा है उतना भाग कट करके आप अपनी और से उसमें कुछ इजिट कर दीजिए कुछ एड कर दीजिए अगर उसके पीछे इंड हो जो वीडियो इंड होती है उसमें अगर कुछ लिखा है तो आप लोग उसको भी cut करके दूसरा add कर दीजे और जो उसका thumbnail है thumbnail आप अपनी ओर से दूसरा लगा दीजे उसका thumbnail मत लगाएं तो जब आप ऐसे edit करके voice over करेंगे तो ऐशी वीडियो में कोई भी डर नहीं रहता है copy right claim का और ना ही reuse content का और अगर आप लोग उसकी वीडियो डाउनलोड करके थोड़ा थाड़ा यानि कि अपना voice over किया और फिर अपने YouTube वीडियो में अपने channel में उसको upload कर दिया तो ऐशे में copy right claim तो आई ही जाएगा और जब आप लोग अपना channel monetization के लिए apply करोगे तो आपके channel में reuse content दे करके बैक कर रहेगा आपका channel monetize भी नहीं होगा तो दोस्तों जितना मुझे पता था मैंने आपको उतना बता दिया तो दोस्तों ये मेरी वीडियो आप लोगों कैशे लगी अगर ज़रा भी अच्छी लगी हो तो like, comment, subscribe और share करना मत भूले और दोस्तों सबसे बड़ी बात है अपने वीडियो वाइरल करने का अगर आप लोग मेरे वीडियो में आए हो लेकिन YouTube recommendation में हमारी वीडियो डाल देती है लाइक करने से और impression बढ़ने लगता है location change होता है एक location से दूसरे location और comment करने से आप जो मेरे वीडियो में comment करोगे तो मैं तो आपके वीडियो में आऊँगी ही लेकिन जो मेरे फ्रेंडों को आपके comment दिखेंगे तो मेरे फ्रेंड भी आपके चैनल पर जाएंगे जिससे आपका वीडियो ग्रोव होगा आप वीडियो में वीडियो जाएंगे आपका चैनल ग्रोव होगा और एक location से दूसरे location आपके वीडियो जाना स्टार्ट हो जाएगी तो दोस्तों अब मैं अपने वीडियो यहीं से इंड करती हूं फिर मिलती हूं नूव वीडियो में तक तक लिए जय हिंद जय भारत